तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आर्वी पोईटीज पर तो आज हम एक ऐसे महान ब्यक्ति के बारे में बात करेंगे जिनोंने धर्म के रक्षा के लिए अपने पुत्र अपने पिता का बलिदान कर दिया ऐसे महान गुरु को सर्व पिर्थम तो कोटी-कोटी नमन करता हूँ और आगे उनके लिए उनके बारे में कुछ बात करते हैं परोपकारी गुरु गोविंद सिंग जी में सबसे बड़ी बात यह थी के वे अपने आपको औरों जैसा सामाने वक्ती ही मानती थी गुरु गोविंद सिंग जी के वारे में लिखना या वताना मुस्किल है क्योंकि साहिव एक कलाम बात्सा दर्वेश गुरु गोविंद जैसा ना कोई हुआ है ना कोई होगा आपके जीवन के वारे में बताते समय समझ नहीं आता कि आपका जीवन किस पक्ष में लिखा जाए अगर आपको एक पुत्र के रूप में देखा जाए तो आपके जैसा पुत्र कोई नहीं जिसने अपने पिता को हिंदु धर्म की रक्षा के लिए सहीध होने का आग्रह किया हो यदि आपको पिता के रूप में देखा जाए तो आपके जैसा महान पिता कोई नहीं जिनोंने खुद अपने बेटों को सस्त्र दिये और कहा कि जाओ मैदान में दुस्मन का सामना करो और सहीधी जाम को पियो यदि आपको लेखक लिखारी के रूप में देखा जाए तो आप धन्य हैं आप सिखों के दसम यानि की दसमे गुरू हैं आपकी इतनी उची सोच को समझ पाना आम बात नहीं सांती प्रेम और एकता की मिशाल गुरू गोविंद सिंग्जी हैं आप त्यागी के रूप में वो ब्यक्ति हैं जो अपने आनंदपुर के सुक छोड़ मा की ममता पिता का साया बच्चों के मोह को आसानी से धर्म की रक्षा के लिए त्याग दिया यदि आपको योद्धा के रूप में देखा जाए तो आपने अपने हर तीर पर एक तोला सोना लगवाया हुआ था जब इस सोने का कारण आपसे सिखोने पूछा कि मरते तो इससे दुस्मन होते हैं फिर ये सोना क्यों तो गुरू कोविंद सिंग जी का उत्तर था कि मेरा कोई दुस्मन नहीं है मेरी लडाई जालिम के जुल्म के खिलाब है इन तीरों से जो घायल होंगे वो इस सोने की मदद से अपना इलाज करवा कर अच्छा जीवन ब्यतीत करें और अगर उनकी मौत हो गई तो उनका अंतिम संसकार हो सके ये विचार गुरू गोविंद सिंग जी के थे गुरू के रूप में देखा जाए तो आपके जैसा गुरू भी कोई नहीं जिसने अपने को सिखों के चरणों में बैठ कर अमरत की दात मगाई और वचन किया कि मैं आपका सेवक हूँ जो हुकम दोगे मन्जूर करूँगा समय आने पर आपने सिखों के हुकम की पालना भी की आप वो व्यक्ति थे जिनका जैसा ना तो इस धर्थी पर हुआ है ना कोई होगा आगे चल कर मैं केवल आपके किये हुए आपके कहे गए केवल वही शब्द सवाल आख से एक लड़ाऊं तम मैं गुरु गोविंद कहाऊं जो मन को प्रफुलित उत्तेजित कर देते हैं आप जैसे गुरुवर को कोटी कोटी प्रणाम कोटी कोटी नमनूं